एल्डोरिया के रहस्य मया जंगल में औरेलिया नाम की एक चतुर लोमडी रहती थी वह अपनी चाला की और तीक्षन बुद्धी के लिए पूरे देश में जानी जाती थी एक दिन जब वह जंगल में घूम रही थी तो उसे हेलियोज नाम का एक सुन्दर पीला कौवा मिला हेलियोज अपनी बुद्धी और बुद्धी मत्ता के लिए जाना जाता था लेकिन औरेलिया ने उसे धोखा देने का एक मौका देखा वह अपने चेहरे पर एक धूर्थ मुस्कान के साथ हेलियोस के पास गई और एक नर्म मोहक आवाज में बोली प्रिय हेलियोस उसने शुरू किया मैंने आपकी भविश्यवानी की अविश्वस्निय शक्तियों के बारे में सुना है क्या अप मुझे ये बताने की कृपा करेंगे की मेरे लिए भविश्य में क्या है लोबड़ी के अनुरोध से खुश होकर हेलियोस ने गर्व से अपनी च्छाती फुलाली और काव काव करके कहा और एलिया मैं तुम्हारे भविश्य में बहुत धन और सफलता देख रहा तुम महानता के लिए किस्मत में हो और एलिया ने शरार्ती धनक से मुस्कुराते हुए हेलियोस को उसकी भविश्यवानी के लिए धन्यवात दिया जैसे ही वह चली गई वह खुद को हसने से नहीं रोक पाई पीले कौवे को क्या पता था कि उसने उसके दिमाग में एक छूथी द्रिष्टी डाल दी थी दिन बीठते गए और और एलिया ने देखा कि हेलियोस ने मूख ताप्मून काम करना शुरू कर दिया उसने जो जूठी भविश्यवानी की थी उस पर विश्वास करना शुरू कर दिया उसने चमक्तार वस्तूं को जमा करना शुरू कर दिया और खमंदी व्यवहार करना शुरू कर दिया ये सोचकर की उसकी भविश्यवानी की शक्ती अच्यूक थी लेकिन औरेलिया की योजना अभी पूरी नहीं हुई थी वह जानती थी कि हेलियोस जल्द ही सचचाई को समझ जाएगा और बदला लेगा इसलिए उसने उसे हमेशा के लिए चक्मा देने की योजना बनाए एक अंधेरी रात औरेलिया हेलियोस के पास गई और उसे एक चमकदार सुनेहरा हार भैट किया ये डावा करते हुए कि ये उसकी भविश्यवानी के लिए उसे धन्यवात देने के लिए एक उभार है प्रसन होकर हेलियोस ने हार को उतसुकता से स्वीकार कर लिया औरेलिया द्वारा बिछाए गए जाल से अंजान जैसे ही हार उसके गले में पड़ा यह एक जादूई पच्टे में बदल गया जिसने हेलियोस को औरेलिया की इच्छा से बांध दिया चतुर लोमरी ने पीले कौवे को मात दे दी थी और अब उसे बंदी बना लिया था हेलियोस ने अपनी आजादी की भीख मागी लेकिन औरेलिया ने केवल हासी और उसकी मूर्खता के लिए उसे ताना मारा उसने खुद को एलडोरिया के रहस्यमय जगल में धोखे की असली मास्टर साबित कर दिया था और इस तरह है चतुर लोपड़ी औरेलिया और पीले कौवे हिलियोस की कीवतनती पीलियों से चली आ रही है छल और चाला की की एक कहानी जो एलडोरिया के पौरानिक इतिहास के इतिहास में हमेशा याद रखी जाएगी